पावर ट्रेक पर बढ़ता हुआ आपका विश्वास हमें प्रेरित करता है कुछ ज्यादा करें कुछ एक्स्ट्रा करें क्यूंकि ये दिल मांगे एक्स्ट्रा पावर हो सीरीज में हम लेके आ रहे हैं यूरो पचपन अब दमदार 55 HP श्रेणी में इसमें आपको मिलता है तीन सिलिंडर का दमदार 3414 CC का इंजिन जो प्रदान करता है 225 Nm टॉर्क के साथ इस इंजिन को फ्यूल प्रदान करने के लिए माइको बॉश इन लाइन पंप दिया गया है और इस पंप को मिन्टेनन्स फ्री रखने के लिए हमने दिया है वाटर सप्रेटर इंजिन की cooling system को बरकरार रखने के लिए इसमें हम प्रदान करते है recovery bottle मतलब बहार से ही आप coolant की level को देखते हुए maintain कर सकते हो steering की अगर बात करें इसमें हम प्रदान करते है BPS balance type power steering जो छोटी सी छोटी जगह में आसानी से कटाई करें साती साथ आपको मिलता है 3 spoke वाला steering wheel easy steer knob के साथ इस steering system को maintenance free रखने के लिए हम प्रदान करते हैं separate steering oil time इस tractor की styling की अगर बात करें तो इसमें हम प्रदान करते हैं single piece bonnet और वो भी metallic paint के साथ और आगे से अगर आप देखोगे तो car जैसा inboard auxiliary headlamp जो bonnet के अंदर समाए गये हैं यूरो का branding भी आगे की तरफ दर्शाय गया है powerhouse की branding के साथ auxiliary headlight के साथ ही साथ इसमें halogen yukt बड़े headlight भी प्रदान किये गये हैं ताकि कि दिन हो या रात काम चलता रहे इसके अंदर heavy duty stylish bumper भी प्रदान किया गया है toe hook के साथ front axle की अगर बात करें तो इसमें हम प्रदान करते हैं heavy duty square type front axle जो आगे से आने वाले load या जटके को सेने की खमता ज्यादा रखता है इस ट्रैक्टर में टायर की अगर बात करें तो आगे की तरफ साड़े साथ 16 के बड़े टायर प्रदान किये जाते हैं और पीछे 16-9-28 के बड़े टायर और हाँ दोस्तों विकल्प में आपको 14-9-28 टायर भी उपलब्द है ड्राइवर की कमफर्ट को देखते हुए इस ट्रैक्टर के अंदर एक फुट स्टेप और हैंड होल की सुविदा दी गई है और डीलक्स ड्राइवर सीट मतलब फाइव एडजेस्टिंग आगे पीछे उपर नीचे ड्राइवर की वजन के हिसाब से इसकी कुशन भी एडजेस्ट कर सकते हो इस ट्रैक्टर में बैठने के बाद पैर को रखने के लिए पूरा सपाट प्लाटफरम की सुविदा दी गई है और असली साइड शिफ्ट गेर लिवर्स दिये गए हैं ताकि बिना जुके कम महनत में गेर बदलते वहे ट्रैक्टर चला सके और इसमें हाइड्रोलिक लिवर्स को भी एलिवेट किया गया है ताकि ड्रैवर बिना जुके इसको आसानी से ओपरेट कर सके इस ट्रैक्टर में इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर की अगर बात करें तो हम प्रदान करते हैं डिजिटल इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर माने दिन में अलग रात में अलग दिखने वाली instrument cluster है क्योंकि इसका backlight LED से चलता है clutch की अगर बात करें इसमें diaphragm युग्त dual clutch प्रदान करते हैं dual clutch माने इसमें दो step आते हैं जब आप आदा pedal दबाते हो तो चलती हुई tractor के अंदर अगर आप rotor वेटर चला रहे हो तो tractor रुख जाएगा मगर rotor वेटर काम चलता रहेगा पूरा clutch दबाते हो तो tractor भी रुख जाएगा रोटो वेटर भी रुख जाएगा इसका फाइदा समय की बचत वा ज्यादा output इस tractor में gearbox technology के अगर बात करें तो हम प्रदान करते हैं fully constant mesh gearbox मतलब gear बदलते time आवाज नहीं आती है गेर दीमी गती में जब आप tractor चला रहे हो तो आसानी से gear भी बदल सकते हो फाइदा gearbox की low maintenance और लंबी उमर इस tractor में उपलब्द होता है इंडिया's number one sensi one lift hydraulics मतलब दो लिवर का hydraulics जो पूरी इंडस्ट्री में मशूर है sensitivity में और hydraulic steps के अंदर लिवर्स की अगर बात करें फेंडर के पास जो लिवर है इसको position लिवर कहते हैं इस लिवर से आप जमीन की उपरी बाग यानी कम गहराई में काम करने वाले उपकरण जैसे की रोटवेटर लेवलर या सी ब्रिल आसानी से चला सकते हो और इसके बगल वाला जो लिवर है के इसरी रंग का उसको ड्राफ लिवर कहते हैं क्योंकि इसके अंदर ADDC sensing उपलब्ध है इस लिवर से आप गहराई में जाके काम करने वाले उपकरण जैसे की आप उपकरण को बहुत से टीक से चला सकते हो और तीसरा लिवर जो पीछे की तरफ दिया गया है इसको हम बोलते हैं auxiliary लिवर इस लिवर से आप टिपिंग ट्रॉली को उठा या गिरा सकते हो साथी साथ इसमें double QRC कपलर की सुविदा दी गई है ताकि आप dozer, laser leveler या कोई भी seat drill जिसमें दो पाइपों में hydraulic pressure की requirement होती है वो असानी से आप लगा के चला सकते हो इस ट्रेक्टर में special transport lock कम lowering control knob का सुविदा दिया गया है इस ट्रेक्टर में हम प्रदान करते हैं standard 540 PTO के साथी साथ MR PTO इसका मतलब manch high speed आप इसमें प्राप्ट कर सकते हो और हां treasure या reaper चला रहे हो अगर उसमें कुछ ज्यादा फस गया तो उल्टे PTO चक्कर भी आप प् लब्द होता है multi speed की फाइदे की बात करें कम लोड में चलने वाले alternator या water pump कम engine rpm में आप आसानी से चला सकते हो बिना belt या pulley change करते होए इस ट्रेक्टर में पीछे से अगर आप देखोगे तो पूरा का पूरा flat back end प्रदान करते हैं multi hitch point के साथ और हां company fitted two hook भी प्रदान करते हैं ताकि अलग-अलग size के trolley आप इसके अंदर adjust करके असानी से चला सकते हो और reduction की अगर बात करें तो इसमें हम प्रदान करते हैं heavy duty helical bullpinion reduction जो बाहर से उपकरन या trolley से आने वाले जटके या load को लेने की शमता ज्यादा है और breaking system की आप बात करें तो इसके अंदर प्रद system जो effective breaking के साथ साथ brake plate की लंबी उमर रखने में मदद करता है hydraulic system की अगर बात करें तो इस tractor में हम प्रदान करते हैं industry best पूरे के पूरे 2000 kg lift capacity sensitivity की बात करें तो इसके अंदर हमने प्रदान किया तीन option top link mount करने के लिए hard soil, medium soil, soft soil जैसे आपके आँ जमीन हैं उस प्रकार से आप top link hole selection करेंगे और जिससे आप एक जैसी गहराई कम लागत में प्राप्त कर सकते हो हम बोलते ही नहीं लिखके भी देते हैं पूरा का पूरा 5 साल की warranty दोस्तों आखिर में एक खास चीज में बताना चाहूँगा और उसका नाम है care direct 24 bar 7 मतलब एक बटन दबाके आप company के साथ क थोटी मुटी कोई समस्या है वो phone पे ही सुल जा सकते हो तो दोस्तों देर किस बात की नजदी की dealership पे जाए और इस ट्रेक्टर का डेमो ले धन्यवाद